वक्फ संशोधन विधेयक पर संसद की संयुक्त समिति यानी jpc ने तृणमूल कांग्रेस के सांसद kalyan banarjee को समिति की बैठक में भाग लेने से एक दिन के लिए निलंबित कर दिया है। यह निर्णय आज संसद भवन में jpc की बैठक के दौरान उनके अभद्र व्यवहार के बाद समिति के अध्यक्ष ने लिया। सूत्रों के अनुसार वक्फ संशोधन विधेयक पर भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के तृणमूल सांसद kalyan banarjee को एक दिन के लिए निलंबित करने के प्रस्ताव के समर्थन में jpc के दस सदस्यों ने वोट डाले, जबकि विरोध में आठ वोट पड़े। बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत में समिति के अध्यक्ष jagdambika pal ने कहा, उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को घटना से अवगत करा दिया है। यह एक बड़ी घटना थी और पहली बार हमें मजबूरी में बैठक स्थगित करनी पड़ी। लोकतंत्र में हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। पाल ने कहा, kalyan banarjee अपना गुनाह छुपाने के लिए उन्हीं पर आरोप लगा रहे थे, जबकि वे सभी को अपनी बात रखने का अवसर देते हैं। अगर कोई सांसद उनकी शिकायत करे कि वे उन्हें बोलने का अवसर नहीं देते तो वे कमेटी से इस्तीफा देने को तैयार हैं। वक्फ संशोधन विधेयक दो हज़ार चौबीस पर गठित jpc की बैठक में मंगलवार को हंगामा हुआ है। इस दौरान तृणमूल सांसद kalyan banarjee ने आक्रोशित होकर पानी की बोतल को मेज पर पटक दिया। इस घटना में वह स्वयं भी चोटिल हो गए थे। बैठक में आज सेवानिवृत्त न्यायाधीशों और वकीलों का पक्ष सुना जाना था। विपक्ष ने सवाल उठाया कि उनका waqf bill से क्या लेना देना है। इस दौरान सांसद kalyan banarjee और भाजपा सांसद एवं कलकत्ता हाई कोर्ट के पूर्व जज अभिजीत गंगोपाध्याय के बीच विवाद हो गया। jpc अध्यक्ष jagdambika pal ने इसमें हस्तक्षेप करने की कोशिश की। इस दौरान kalyan banarjee ने अध्यक्ष की ओर से पानी की बोतल को उछाला और टेबल पर पटक दिया। इसी दौरान बोतल टूटने से kalyan banarjee के हाथ में चोट लगी। इसके बाद उन्हें बैठक से बाहर ले जाया गया और मरहम पट्टी कराई गई। उन्हें बैठक में दोबारा ले जाते हुए वीडियो भी सामने आए। इसमें आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh और असदुद्दीन ओवैसी को भी देखा जा सकता है।